Hello and welcome top defence news की एक फ्रेश एपिसोड में आप सबको तहे दिल से स्वागत है। एयरबस कंपनी के तहत आज हम बात करेंगे भारतीय वायुसेना का आन बान शान aircraft C two nine five के बारे में, कैसे ये काम करता है और आने वाला दिन में ये कैसे भारतीय वायुसेना को हेल्प कर सकता है, वो मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करने वाला हूँ। एयरबस कंपनी के इंडियन प्रेसिडेंट रेमी मिलाट कहा है कि उनके कंपनी इस महीने भारतीय वायुसेना को उसका पहला C two nine five transport aircraft दे देगी। उन्होंने यह बताया कि गति शक्ति और विश्लेषण के साथ हुए समन्वय के बाद इस यूनिवर्सिटी में हवाई सेक्टर्स के लिए इंजन तैयार किया जाएगा। Indian Air Force के तहत जो अपडेट आ रहा है एयरबस के अनुसार Air force के chief A R marshal B R Chaudhari Spain की सिविल जाकर पहला विमान रिसीव करेगी। तो इस हिसाब से स्पेन और भारत के बीच छप्पन विमान बनाने की समझौता हुआ है। पहले 16 विमान स्पेन में बनेगी, बाकी की 40 की Tata advance flights limited T A S L बनाएगी। यदि मैं बात करूँ यहाँ पर फ्रेंड्स, टाटा बड़ोदरा में फैक्ट्री बना रहा है। यदि मैं बात करूँ यहाँ पे इस फैक्ट्री में 2026 तक बन जाएगी टाटा की न्यू फैक्ट्री। उसके बाद यदि मैं बात करूँ यहाँ पर टीएमसीएल भारत की पहली विमान बनाने वाली निजी कंपनी होगी। भारतीय वायुसेना के लिए ट्रांसपोर्ट विमान बेहद जरूरी है ताकि सैनिकों को हथियार, ईंधन और हार्डवेयर की एक जगह से दूसरी जगह पहुँच सके। इसमें सी टू नाइन फाइव कम वजन की ट्रांसपोर्ट में मदद करेगा। सेकेंड अपडेट आ रहा है friends, C two nine five विमान के दो लंग उड़ते हुए इसमें 73 यानी कि तिहत्तर सैनिक या 48 पैराशूटर्स या 12 स्ट्रेचर ईटीसीएम केयर मैटबैग या 27 स्ट्रेचर मैटबैग के साथ चार मेडिकल यूनिट साथ में जा सकता है। ये एक बार में अधिकतम नौ हज़ार दो सौ पचास किलोग्राम वजन उठा सकता है। इसके लंबाई अस्सी दशमलव तीन फीट है। यदि हम बात करेंगे विंग स्पेस चौरासी दशमलव आठ फीट है और ऊंचाई अट्ठाईस दशमलव पाँच फीट है। और एक अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, इस aircraft में सात हज़ार छः सौ पचास लीटर फ्यूल आता है। यह अधिकतम चार सौ बयासी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकता है। इसका रेंज बारह सौ सतहत्तर किलोमीटर से चार हज़ार पाँच सौ सतासी किलोमीटर तक है। यह उसमें लंबे लाइक लंबे वजन और ऊपर निर्भर करता है कि इसमें वजन कितना है, उस हिसाब से यह इसका रफ्तार बढ़ा और कमा सकता है। लेकिन फिर रेंज पाँच हज़ार किलोमीटर है, अधिकतम तेरह हज़ार पाँच सौ छत्तीस फीट की ऊंचाई तक ये जा सकता है। क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट करने के लिए फ्रेंड्स इसको भारतीय वायुसेना आने वाला दिन में इस्तेमाल करेगा तो बेसिकली इसका स्पीड भी कम रहेगा और ये अधिक ऊंचाई तक नहीं जा सकता है, इसलिए ये इस हिसाब से काम करेगा। और एक अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, इसे उड़ान भरने के लिए 844 मीटर से 934 मीटर लंबाई वाला रनवे चाहिए होता है। उतरने के लिए 420 मीटर का रनवे चाहिए होता है। इसमें यदि हम बात करेंगे छः हार्ड पॉइंट्स होते हैं, यानी हथियार और बचाव प्रणाली लगाने की जगह भी यहाँ पर इस्तेमाल किया जाए है। यदि मैं बात करूँ इसमें दोनों विंग्स को नीचे तीन तीन या फिर इसको इन वाइज फाइलेंस सकता है, जिसमें 800 किलोग्राम की हथियार लगाया जा सकता है। इस हिसाब से इस पॉइंट्स को अपडेट किया गया है। टाटा ने पिछले साल नवंबर से 40 से दो सौ पंचानवे विमान को लिए यहाँ पर मिटले कैंगिंग का काम शुरू कर दिया था। इस हिसाब से हम बात करेंगे हैदराबाद फिलहाल इसके मोन अपडेट के तहत काम कर रहा है, वहाँ पर इसका आगे जाकर टाटा इसमें मैन्युफैक्चरिंग का काम आगे शुरू कर सकता है। और जो अपडेट आ रहा है फ्रेंड्स, बेहतर के सभी सी टू नाइन फाइव विमानों को अंतिम रूप दिया जाएगा और जिसमें इंजन लगाने और इलेक्ट्रॉनिक सेट किए जाएगी। इसके बाद उसे वायुसेना को दिया जाएगा। माना जा रहा है कि बत्तीसवीं नंबर का विमान सबसे स्वदेशी यानी कि बत्तीस नंबर का विमान स्वदेशी होगा। भारतीय नौसेना और भारतीय कोर्ट यानी कि कोस्ट गार्ड यह चाहते हैं कि आखिर के नौ विमान की समुद्र निगरानी के लिए हिसाब और बजाय हिसाब बनाया जाएगा कि यहाँ पर वायुसेना के साथ साथ भारतीय कोस्ट गार्ड को भी कुछ विमान यहाँ पे मिल सके। भारतीय वायुसेना के पास नौ तरह की ट्रांसपोर्ट विमान है, जिसमें 130 जे सुपर हरकुलेस और सी सेवेंटीन ग्लोबमास्टर थ्री भी अवेलेबल है। फिलहाल वायुसेना को पायलट के पहले यदि मैं बात करूँ बैच ने और इसे विमान उड़ाने की ट्रेनिंग दिया जा रहा है। दूसरे बैच की ट्रेनिंग की तैयारी चल रहा है। सी टू नाइन फाइव विमान Indian Air Force की पुराने H S seven four eight airbase विमान को लाइक जगह लेंगी। इसके अलावा यूक्रेन से आए या तो ए ए एन थर्टी टू के बदला जाएगा, क्योंकि जो पुराने जो है हमारे पास अभी जो पुराने Air-Force है aircraft है उसको रिप्लेस किया जा रहा है। आने वाला दिन में हम इसको रिप्लेस करके अत्याधुनिक और न्यू वेपन सिस्टम को इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। तब तक के लिए keep watching top defence news.